Subscribe करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मिलते रहे हमारे नोटिफिकेशन सबसे पहले। इंडिया में धीरे धीरे 125 सीसी सेगमेंट का जो मार्केट है काफ़ी जो है ग्रो हो रहा है, काफ़ी अच्छे अच्छे बाइक्स जो आपको 125 सीसी में देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि रिसेंट कुछ टाइम्स में यहाँ पे जो के टी एम की तरफ से ड्यूक 125 और आर सी 125 जो है हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिली है। और दोस्तों यहाँ पे जो है यामाहा भी दो बाइक्स लॉन्च करने वाला है इंडियन मार्केट में आने वाले कुछ टाइम में, जिसका नाम है यहाँ पे एक तो आपका आता है आर वन ट्वेंटी फाइव और एक आता है एम टी वन ट्वेंटी फाइव। अब दोस्तों दोनों बाइक का आप नाम सुन के शायद समझ गए हो कि इनका डिज़ाइन लुक जो है इंस्पायर होने वाला है अपने बड़े सिबलिंग से, that is R one twenty five की अगर बात कर लूँ तो आपका जो उसका लुक्स है आर वन ट्वेंटी फाइव का वो बेस्ट बेस्ड रहेगा आर वन फाइव पे, और जो आपका एम टी वन ट्वेंटी फाइव का लुक है वो बेस्ड रहेगा आपका एम टी फिफ्टीन के ऊपर। सो आर वन ट्वेंटी फाइव पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। अभी आज के समय में बात करेंगे एम टी वन ट्वेंटी फाइव के ऊपर। अब दोस्तों इन दोनों बाइक की अगर मैं बात करूँ यानी कि आर वन ट्वेंटी फाइव और एम टी वन ट्वेंटी फाइव, तो इसके अंदर सिर्फ डिज़ाइन लुक का फ़र्क है, प्राइसिंग वगैरह जो है ऑलमोस्ट सेम ही है। One lakh twenty thousand rupees जो है इसका एक्स शोरूम प्राइस है जो कि एक्सपेक्टेड है, एंड स्पेसिफिकेशन भी जो है ऑलमोस्ट सेम ही है। तो आज के समय में आपसे बात करूँगा एम टी वन ट्वेंटी फाइव के प्राइसिंग के बारे में, फीचर्स के बारे में, स्पेसिफिकेशन, माइलेज और इसका launch date वगैरह क्या क्या रहेगा और क्या क्या जो आप इस बाइक से एक्सपेक्ट कर सकते हो, तो वह सब चीज़ों के बारे में जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, नए हो, एंड अगर आप अपना अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऑटोमोटिव कंटेंट जो है डेली बेसिस पे लेकर देता हूँ। अल्सो अगर आप चाहो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, इंस्टा की आईडी स्क्रीन के ऊपर शो हो रही है, फॉलो लिंक मैंने डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है, तो वहाँ से हम जो है कनेक्टेड रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों मैंने आपको वैसे तो प्राइसिंग बता दिया, लेकिन फिर एक बार जो आपको प्राइस बता देता हूँ कि इस बाइक का जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो रहेगा one lakh twenty thousand rupees जो कि एक्स शोरूम है। और अगर आप इसको ऑन रोड ले लो तो आप जो है एक समझ सकते हो कि one lakh forty seven thousand या फिर one lakh forty eight thousand तक जो भी है आपको ऑन रोड होने वाली है। तो अभी प्राइसिंग दोस्तों काफ़ी अच्छी है, लेकिन अभी अगर मैं बात करूँ इंजन के बारे में तो इस बाइक के अंदर आपको वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder four stroke liquid cooled S O H S C four valve engine मिलने वाला है, जो कि फ्यूल इंजेक्टेड रहेगा और आपको मैक्स जो पावर मिलेगा वो रहेगा fifteen P S at nine thousand R P M and max आपको टॉर्क मिलने वाला है eleven point five newton metres का एट एट थाउजेंड आरपीएम। दोस्तों पावर फिगर जो है यहाँ पे काफ़ी अच्छे है और यहाँ पे आपको स्लीपर क्लच नहीं मिलने वाला है, वो मैं आपको क्लियर कर दूँ because one twenty five C C में एक स्लीपर क्लच देना थोड़ा सा जो है ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है और थोड़ा कॉस्ट भी जो है ये ओवर प्राइस हो जाता है। इसके लिए यहाँ पे स्लीपर क्लच नहीं है और आई थिंक कि स्लीपर क्लच की ज़रूरत भी नहीं because down shift वगैरह जो है यामाहा में वैसे भी काफ़ी अच्छी होती है बिकॉज इंजन जो है काफ़ी स्मूथ एंड प्रिसाइज होता है, सो उसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों अगर बात करूँ ब्रेकिंग की तो आपको यहाँ पे जो है फ्रंट में एक सिंगल चैनल एबीएस मिलने वाला है और जो फ्रंट डिस्क मिलेगा आपको वो रहेगा टू नाइन्टी एम एम का हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क ब्रेक। आपका रियर भी जो है हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क ब्रेक है जो कि टू ट्वेंटी एम एम का है। और टायर की बात करूँ तो फ्रंट टायर आपको मिलेगा हंड्रेड बाई एटी का, रियर मिलेगा वन फोर्टी बाई सेवेंटी का। तो टायर साइज़ भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी वाइड है, सेवनटीन इंच का अलॉय व्हील रहने वाला है।
अगर सस्पेंशन की बात कर लूँ तो फ्रंट में आपको 41 mm के अपसाइड डाउन फॉक्स मिलने वाले जो कि टेलीस्कोपिक फॉक्स आपके, ना कि यूएसडी एंड रियर में मिलने वाले आपको मोनोशॉक। अब दोस्तों यहाँ पे ऑब्वियसली बात कि फ्रंट में आपको यूएसडी फॉक्स देना जो है थोड़ा बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा बिकॉज़ यूएसडी जो सेटअप है थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है एंड वन ट्वेंटी फाइव से सेगमेंट में इसका जो आई थिंक सो रिक्वायरमेंट भी नहीं है। सो ओवरऑल सस्पेंशन सेटअप वगैरह जो है इसका ब्रेकिंग वगैरह जो इसके स्पेक्स के अंदर कोई भी कमी लगती नहीं है। अब फाइनली जो यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की भी बात करें तो, तो क्लस्टर दोस्तों यहाँ पे जो फुल्ली डिजिटल मिलने वाला है। एंड क्योंकि दोस्तों इस बाइक का launch date जो है वो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताएंगे, अभी बता देता हूँ। launch date तो इसका जो है वो है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के आसपास, यानी कि जनवरी या फेब तक। तो तब तक दोस्तों जो यामाहा के पास और भी एक नया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ जाएगा जो कि Yamaha typically M T fifteen और जो आर वन फाइव है उसके अंदर यूज़ करता है। तो सेम आपको क्लस्टर मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा डिटेल होगा, थोड़ा सा ज़्यादा इंप्रूव्ड होगा। तो हो सकता है कि आपको दो चार डिटेल्स जो और भी एक्स्ट्रा मिल जाए, लाइक एडवांस फीचर्स जैसे कि डिस्टेंस टू एम टी, आपका इंजन हीट टेम्परेचर, ये सब चीज़ें जो है पॉसिबिलिटीज़ एक मिले, कंफर्मेशन नहीं है बिकॉज 2021 तक जो है आपका यामाहा जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ज़रूर अपडेट करेगा। तो जो है जो न्यू आपका अपडेटेड क्लस्टर है वो आपको इसके अंदर देखने को मिल सकता है। सब दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डिज़ाइन एंड लुक की, तो डिज़ाइन और लुक दोस्तों इसका जो है ये मिलता जुलता रहेगा एम टी वन फिफ्टीन से, एम टी वन फाइव से कह सकते हो आप। तो दोस्तों ये जो है मिलता जुलता रहेगा, एकदम कॉपी टू कॉपी नहीं रहने वाला है। थोड़ा बहुत जो है माइनर इंप्रूवमेंट्स हो गए डिज़ाइन के अंदर। और दोस्तों ये करना ज़रूरी भी है बिकॉज अगर एकदम सेम अगर निकाल दिया replica as of M T one fifty one five, तो इन दोनों बाइक्स में को डिज़ाइन के मामले में जो है कोई भी फ़र्क रहेगा नहीं, जो कि आई थिंक कि जो यूज़र्स हैं उनको जो है डिसअपॉइंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे यामाहा थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़रूर क्रिएट करेगी हल्का सा। सो वो अब दोस्तों जो है लॉन्च के समय मालूम पड़ेगा कि क्या क्या डिफरेंसेस है एंड कलर्स एंड ग्राफिक्स में तो हंड्रेड परसेंट चेंज होंगे ही यार, वो तो बट ऑब्वियस है, लेकिन ओवरऑल भी जो है डिज़ाइन सेगमेंट में थोड़ा बहुत चेंज होगा। अब दोस्तों अगर मैं बात करूँ सीट हाइट की, तो इस बाइक का जो सीट हाइट है वो रहेगा एट टेन एम एम, जो कि आपका एम टी वन फाइव का है। तो सीट हाइट वगैरह में जो है इसके अंदर सेम रहने वाला है बिकॉज जो बॉडी लुक है, जो चेसिस है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा। व्हील बेस की बात करूँ तो thirteen one three two five M M का जो है व्हील बेस रहेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है अगर एक one twenty five C C segment में देख लो तो। तो अब दोस्तों ये तो हो गई सब बात इसके। और अब दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे माइलेज की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, तो माइलेज जो आपको एक्सपेक्टेड मिलेगा वो रहेगा फिफ्टी टू से fifty three kilometre per litre, because one twenty five C C का बाइक है। एंड ऐसे में दोस्तों यहाँ पे जो यामाहा का माइलेज है वो हमेशा से अच्छा रहा है, तो माइलेज जो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा फिफ्टी टू या फिर फिफ्टी थ्री तक। और अगर आप इकोनॉमी में राइड करो यार तो जो है माइलेज शायद थोड़ा बढ़ भी जाए, तो माइलेज काफ़ी अच्छा है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। सो, दोस्तों अभी ओवरऑल प्राइसिंग पैकेज जो है बाइक के काफ़ी अच्छा लगता है, स्पेसिफिकेशन वगैरह जो है काफ़ी अच्छा है, और ओवरऑल ये बाइक जो है दोस्तों वैल्यू फॉर मनी भी लगती है। लेकिन अभी एग्जैक्ट इसका जो प्राइस है वो तो आपको आने के बाद मालूम पड़ेगा, और जो एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन है, जो फीचर्स है वो उसी वक्त मालूम पड़ेंगे, तो तभी बताया जाएगा दोस्तों कि ये बाइक जो है ओवरऑल परफॉर्म कैसे करती है। लेकिन ओवरऑल जो है काफ़ी अच्छा पैकेज लग रहा है। एंड अब दोस्तों इस बाइक की launch date के बारे में एक और बार बात कर लेता हूँ, दैट इज़ कि ये जो है जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक आ सकती है।
और दोस्तों ये बाइक जो है यहाँ पे नवंबर के यानी कि इस इस ईयर के एंड तक, यानी कि नवंबर 2021 तक की आ जाती है। लेकिन आप सभी को पता है कि यहाँ पे अभी जो इंडिया में है कोरोना वायरस का आउटब्रेक शुरू है और इसका जो सीधा अफेक्ट है दोस्तों इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे भी पड़ा है। तो ये है कि दोस्तों यहाँ पे सभी लॉन्च जो है थोड़े बहुत डिले हुए, तो इसी वजह से जो यहाँ पे एम टी वन ट्वेंटी फाइव की भी लॉन्च जो डिले हो चुका है। लेकिन दोस्तों एक बात कंफर्म है कि बाइक आएगी ज़रूर। एंड दोस्तों अभी देखना है कि क्या प्राइस पैकेज पे आती है। और दोस्तों अभी यहाँ पे जो है इंडिया में वन ट्वेंटी फाइव सीसी का मार्केट जो है काफ़ी अच्छा ग्रो हो रहा है, काफ़ी सारे बाइक्स आ रहे हैं। तो ऐसे में ये जो बाइक है सीधा कॉम्पीट करेगी आपका आर सी वन ट्वेंटी फाइव से और जो ड्यूक वन ट्वेंटी फाइव से, मेनली ड्यूक वन ट्वेंटी फाइव से, बिकॉज नेकेड बाइक है। सो अभी बस दोस्तों देखते हैं कि बाइक कब तक आती है। और अभी के लिए इस वीडियो के लिए इतने रखते हैं, बिकॉज जो डिटेल्स थे मैंने सभी आपको प्रोवाइड कर दिए। कोई डाउट वगैरह हो तो इंस्टाग्राम पे पूछ लेना, वहाँ पे जो मैं रिप्लाई कर देता हूँ जल्दी, कमेंट्स में भी डाल दूँ, वहाँ पे भी कर दूँगा। सो दैट्स इट दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना। मैं मिलूंगा कल आपको मेरे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।